नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो तस्वीर या चित्र यानी इमेज और पिक्चर दिखाकर पूछे जाने वाले क्विज पर आधारित है। फर्स्ट क्वेश्चन, चित्र में दिखाए गए कीट की पहचान करें। Identify the insect shown in the image. Options हैं ए तितली, बटरफ्लाई, बी भौरा, बम्बलबी, सी टिड्डा, ग्रासहॉपर, डी तिलचट्टा, कॉकरोच। तो ये इमेज में भौरा है जो फूलों पर मंडराता है, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी भौरा। और ये बाकी के ऑप्शंस में से जो कीटक हैं उनकी इमेज, ये तितली बटरफ्लाई, ये टिड्डा ग्रासहॉपर और ये कॉकरोच यानी तिलचट्टा। सेकेंड क्वेश्चन, चित्र में दिखाई गई ये राजनेता किस राजनीतिक दल की प्रतिनिधि हैं? This politician in image is the representative of which political party? और ऑप्शंस हैं A Trinamool Congress, B Biju Janata Dal, C Indian National Congress, D Samajwadi Party. और ये इमेज में ममता बनर्जी हैं जो राजनीतिक पार्टी अखिल भारतीय तृणमूल कांग्रेस की संस्थापक यानी फाउंडर हैं और पश्चिम बंगाल की पहली महिला मुख्यमंत्री हैं। इन्हें अक्सर दीदी नाम से भी संबोधित किया जाता है। इस पार्टी की स्थापना जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी जनवरी 1998 में की गई थी। ममता बनर्जी का संबंध तृणमूल कांग्रेस से है, तो राइट आंसर होगा यहाँ पर option A Trinamool Congress. Trinamool Congress party का चुनाव चिन्ह जोरा घास फूल, दो फूल घास के साथ, ट्विन फ्लावर्स इन ग्रास। और तृणमूल कांग्रेस पार्टी का फ्लैग ये है। और बाकी के ऑप्शंस में से बीजू जनता दल, ये ओडिशा राज्य की राजनीतिक पार्टी है। बीजू जनता दल की स्थापना 1997, उन्नीस सौ सत्तानवे में बीजू पटनायक ने की, जो नवीन पटनायक के पिता थे। इस पार्टी का इलेक्शन सिंबल है शंख कौंच। और ये इंडियन नेशनल कांग्रेस भारत की सबसे प्राचीन राजनीतिक पार्टी है। इसकी स्थापना 1885 यानी 1885 में हुई। इसके संस्थापक ए ओ ह्यूम यानी एलन ऑक्टेवियन ह्यूम। कांग्रेस का चुनाव चिन्ह हाथ का पंजा, पाम ऑफ अ हैंड। और समाजवादी पार्टी की स्थापना 1992, उन्नीस सौ बानवे में मुलायम सिंह यादव ने की और इलेक्शन सिंबल समाजवादी पार्टी का साइकिल है। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन, इस तस्वीर में दिखाए गए व्यक्ति भारत के किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे?
The person shown in this picture was a former chief minister of which Indian state? Option है A Gujarat, B Maharashtra, C Madhya Pradesh, D Goa. तो ये तस्वीर बीजेपी लीडर मनोहर पर्रिकर की है, जो गोवा राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी गोवा। मनोहर पर्रिकर भारत के किसी भी राज्य में आईआईटी ग्रेजुएट, आईआईटी स्नातक विधायक बनने वाले पहले व्यक्ति थे और भारत के किसी भी राज्य में आईआईटी ग्रेजुएट मुख्यमंत्री बनने वाले पहले व्यक्ति थे। उन्होंने आईआईटी मुंबई से मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग यानी धातु कर्म इंजीनियरिंग की थी। गोवा के मुख्यमंत्री रहने के अलावा पर्रिकर जी उत्तर प्रदेश से राज्यसभा सांसद भी रहे और भारत के डिफेंस मिनिस्टर यानी रक्षा मंत्री के पद पर भी रह चुके थे। नेक्स्ट फोर्थ क्वेश्चन, चित्र में दिखाया गया प्रतीक किस भारतीय संगठन का है? The emblem shown in the picture belongs to which Indian organisation? Option है ए भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, बी भारतीय सर्वोच्च न्यायालय, supreme court of India, C CBI, D भारतीय सशस्त्र सेना, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस। तो पिक्चर में दिखाया गया ये एम्बलम जिसमें यतो धर्मस्ततो जय लिखा दिख रहा है, जिसका मतलब है जहां धर्म है वहां जय यानी जीत है। Where there is dharma there will be victory. ये सुप्रीम कोर्ट का ध्येय वाक्य है, यतो धर्मस्ततो जय। ये सुप्रीम कोर्ट का मोटो है और ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का एम्बलम प्रतीक चिन्ह है। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन बी भारतीय सर्वोच्च न्यायालय, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया। इन बाकी के ऑप्शंस के एम्बलम, ये भारत सरकार, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एम्बलम है। ये CBI, central bureau of investigation का लोगो और ये भारतीय सशस्त्र सेना, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस का एम्बलम। नेक्स्ट पांचवा प्रश्न, तस्वीर में दिखाए गए राजनीतिक व्यक्ति को पहचानें। Identify the political figure in the picture. Options हैं A Yogendra Yadav, B Prashant Bhushan, C Kumar Vishwas, D Ashish Khetan. Option में दिए गए ये सारे नाम 2012 में गठित राजनीतिक पार्टी आप यानी आम आदमी पार्टी से कभी न कभी जुड़े हुए व्यक्ति हैं और चित्र में दिखाए गए व्यक्ति का नाम है योगेंद्र यादव। तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए योगेंद्र यादव। और ये बाकी के ऑप्शंस में दिए गए व्यक्तियों की तस्वीरें प्रशांत भूषण, कुमार विश्वास और आशीष खेतान।
नेक्स्ट, छठा प्रश्न, तस्वीर में दिखाए गए व्यक्ति को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? In which category has the person shown in the picture been awarded the Nobel Prize? Option है ए शांति, पीस, बी साहित्य, लिटरेचर, सी चिकित्सा, मेडिसिन, डी रसायन शास्त्र, केमिस्ट्री। और ये तस्वीर फोर्टीन्थ दलाई लामा तेंजिंग ग्यात्सो की है, जिन्हें उन्नीस सौ नवासी 1989 में नोबेल पीस प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन ए शांति, पीस। दलाई लामा तिब्बत के राष्ट्राध्यक्ष एवं आध्यात्मिक गुरु हैं। दलाई लामा का निवास स्थान भारत में हिमाचल प्रदेश राज्य के धर्मशाला में है, जहां केंद्रीय तिब्बती प्रशासन का मुख्यालय है। भारतीय नोबेल विजेताओं की जानकारी पर एक वीडियो चैनल पर अपलोडेड है, नोबेल प्राइज पार्ट वन, आप चाहें तो देख सकते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन, इस चित्र में योगासन का कौन सा प्रकार है? What type of yogasana is there in this picture? Option है ए शशांकासन, बी वीरभद्रासन, सी शवासन, डी त्रिकोणासन। तो ये चित्र में त्रिकोणासन की मुद्रा है, इसीलिए राइट आंसर ऑप्शन डी त्रिकोणासन। त्रिकोणासन यानी ट्रायंगल पोज। और बाकी के ऑप्शन में से शशांकासन, रैबिट्स या हेयर्स पोज, खरगोश जिसे संस्कृत में सस कहा जाता है, और ये है शशकासन की मुद्रा। और वीरभद्रासन वॉरियर्स पोज यानी योद्धाओं की मुद्रा, ये है वीरभद्रासन की मुद्रा। शवासन कॉर्प्स पोज यानी अपने शरीर को शव के समान बना लेना, और ये है शवासन की मुद्रा। एट्थ क्वेश्चन, इस स्मारक को किसकी याद में बनवाया गया था? In whose memory was this monument built? Option है A Mehrunnisa, B Mariam uz Zamani, C Arjumand Banu Begum, D Dilras Bano Begum. तो ये चित्र में ताजमहल है जिसे चौथे मुगल बादशाह शाहजहां ने बनवाया था, और शाहजहां ने ये स्मारक अपनी पत्नी मुमताज महल की याद में बनवाया था। पर यहाँ पर ऑप्शन में तो मुमताज महल है ही नहीं, यहाँ पर मुमताज महल का जन्म नाम दिया गया है और मुमताज महल का जन्म नाम था अर्जुमंद बानो। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन सी अर्जुमंद बानो बेगम। और ये बाकी के ऑप्शंस में जो नाम है मेहरुनिसा, ये नूरजहां का जन्म नाम है जो जहांगीर की पत्नी थी, और मरियम उज्जमानी अकबर की पत्नी और जहांगीर की माँ थी, जिन्हें हरखाबाई, हीर कुंवर और जोधाबाई आदि नामों से जाना जाता है। और दिलरस बानो बेगम ये औरंगजेब की पहली पत्नी थी। महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित बीबी का मकबरा दिलरस बानो बेगम की याद में ही बनवाया गया था।
ये है बीबी का मकबरा की तस्वीर, जो ताजमहल की आकृति पर ही बनवाया गया था। नेक्स्ट नाइन्थ क्वेश्चन, तस्वीर में दिखाई गई इस क्रिकेटर को पहचानिए। Identify this cricketer shown in the image. Options हैं A Mithali Raj, B Harmanpreet Kaur, C Smriti Mandhana, D Jhulan Goswami. ये सभी भारतीय महिला क्रिकेटर हैं और ये तस्वीर में भारतीय महिला क्रिकेट टीम की मौजूदा कप्तान मिताली राज हैं। तो सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन ए मिताली राज। और अब बाकी के ऑप्शंस में जो नाम दिए हैं उनकी तस्वीरें। ये इमेज महिला क्रिकेटर हरमनप्रीत कौर की है, जो महिला 2020 इंटरनेशनल मैच में शतक सेंचुरी लगाने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर है। और ये महिला क्रिकेटर स्मृति मंधाना है। और नेक्स्ट झूलन गोस्वामी, ये विश्व के सर्वश्रेष्ठ महिला गेंदबाजों में से एक है। झूलन गोस्वामी ओडीआई यानी वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा 196 विकेट लेने वाली महिला गेंदबाज हैं। झूलन गोस्वामी का उपनाम बाबुल है और उन्हें नादिया एक्सप्रेस नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट टेंथ क्वेश्चन, इस चित्र में दिखाए गए व्यक्ति किस भारतीय व्यवसायिक के पुत्र हैं? The person shown in this picture is the son of which Indian businessman? Options हैं A Azim Premji, B Narayan Murthy, C Dhirubhai Ambani, D Ratan Tata. तो ये इमेज में अनिल अंबानी है जो धीरूभाई अंबानी के पुत्र हैं। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी धीरूभाई अंबानी। और ये इमेज धीरूभाई अंबानी की है जो रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के संस्थापक फाउंडर हैं। और अब बाकी के ऑप्शंस में जो नाम है उनकी तस्वीरें भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये है विप्रो लिमिटेड से जुड़े अजीम प्रेमजी, जिन्होंने 2001 में अजीम प्रेमजी फाउंडेशन की स्थापना भी की थी। गिविंग प्लेज एक परोपकारी पहल है जिसे वॉरेन बफेट, मेलिंडा एवं बिल गेट्स द्वारा चलाया गया। उस पर हस्ताक्षर करने वाले पहले भारतीय अजीम प्रेमजी ही है। इन्होंने गिविंग प्लेज पर हस्ताक्षर 2013 में किए थे। द गिविंग प्लेज के लिए साइन अप करने वाली पहली भारतीय महिला है किरण मजुमदार शॉ और ये उनकी तस्वीर है। किरण मजुमदार शॉ बायोकॉन कंपनी की अध्यक्ष, चेयरपर्सन और प्रबंध निदेशक हैं, यानी एमडी हैं। और अब नेक्स्ट नारायण मूर्ति की तस्वीर, ये इन्फोसिस के को फाउंडर हैं। और नेक्स्ट टाटा ग्रुप से जुड़े ये रतन टाटा की तस्वीर है। नेक्स्ट इलेवेंथ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा व्यायाम इस वीडियो में वर्णित है? Which of the following type of exercise described in this video?
ऑप्शंस हैं ए कपालभाति, बी सुदर्शन क्रिया, सी सूर्य नमस्कार, डी प्राणायाम। तो ये एक्सरसाइज सूर्य नमस्कार के लिए की जाती है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन सी सूर्य नमस्कार। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और वीडियो के बारे में अपने विचार कमेंट करें और वीडियो को आपसे जुड़े हुए व्यक्तियों के साथ शेयर करें। इसी तरह की वीडियोस के लिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और जो पास में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें। Thanks a lot.